नमस्कार, मैं Bobby Jha, M N S news live में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की खास खबर। प्रियंका गाँधी कहीं से भी चुनाव जीत सकती है, अभिषेक मनु सिंघवी। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता, सांसद और अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने बातचीत के दौरान कहा कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गाँधी सतारहवीं लोकसभा में भी दिख सकती है। हालांकि यह उनका निजी फैसला होगा कि वह कब और कहां से चुनाव लड़ती। सिंघवी ने राहुल गांधी के दो जगह से चुनाव लड़ने, प्रियंका गांधी के वाराणसी से चुनाव नहीं लड़ने, कांग्रेस को संभावित लाभ देने वाले राज्यों सहित कई अहम बिंदुओं पर खुलकर बातचीत की। उन्होंने कहा कि मैं आंकड़ों में नहीं पड़ना चाहता, लेकिन यह तय है कि यह सरकार और यह प्रधानमंत्री फिर सत्ता में वापस नहीं करने वाली है। कांग्रेस नेतृत्व गैर भाजपा गैर एन डी ए की सरकार बनेगी। जिन ग्यारह बारह राज्यों में भाजपा ने दो हज़ार चौदह में मोदी लहर में सबसे बेहतर प्रदर्शन किया था, वहीं से हमें लाभ होगा। वहां पहले जैसा प्रदर्शन दोहराया भाजपा के लिए मुश्किल होगा। हमारा मानना है कि इन राज्यों में भाजपा को पचास प्रतिशत या करीब करीब एक सौ पच्चीस एक सौ तीस सीट का नुकसान होगा। दक्षिण में वह खाली हाथ है। ओडिशा, पश्चिम बंगाल में हम मान भी ले कि उन्हें दोगुना तिगुना लाभ हो रहा है, तो भी ग्यारह बारह राज्यों में घट रही एक सौ पच्चीस एक सौ तीस सीट की भरपाई नहीं होगी। मोदी जी की छाती छप्पन इंच की है, थप्पड़ मारूंगी तो मेरा हाथ टूट जाएगा, ममता बनर्जी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान पी एम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। शनिवार को बसीरहाट में एक चुनावी सभा को संबोधित करते हुए ममता बनर्जी ने कहा, मैं पी एम मोदी को कैसे थप्पड़ मार सकती हूँ, उनका सीना छप्पन इंच का है। मैंने ऐसा कभी नहीं कहा कि मैं उन्हें थप्पड़ मारूंगी, मैं उन्हें लोकतंत्र का तमाचा मारूंगी। मैं आपको क्यों मारूंगी, मैंने थप्पड़ मारा तो मेरा हाथ टूट जाएगा। इसके साथ ही ममता बनर्जी ने शनिवार को दावा किया कि उत्तर प्रदेश में बी जे पी की सीट कम होगी और सात अन्य राज्यों में उसे एक भी सीट नहीं मिल पाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि लोकसभा चुनाव जीतने को लेकर बी जे पी और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आत्मविश्वास डगमगा रहा है। गुजरात में बैंक के चेकों पर लिखे बी जे पी के नारे पर विवाद, चुनाव आयोग पहुंचा मामला। देश भर में जारी लोकसभा चुनाव के बीच गुजरात के सूरत में कोऑपरेटिव बैंक के चेक पर बी जे पी के नारे लिखे होने का मामला सामने आया है। आरोप है कि चेक पर यह नारे स्थानीय बी जे पी नेताओं की ओर से ही छपवाई गई है। यही नहीं, ऐसे चेक हजारों खाता धारकों को जारी भी किया जा चुका है। अहमदाबाद के बाद सूरत का कोऑपरेटिव बैंक गुजरात का दूसरे सबसे बड़ा कोऑपरेटिव बैंक है। मामला सामने आने के बाद कई खाता धारकों ने इस पर नाराजगी जताई और बी जे पी के नारे को हटाने की मांग की है।
इस खाता धारकों ने अपनी मांग नहीं माने जाने पर इन चेक के इस्तेमाल नहीं करने की धमकी दी है। सूत्रों के अनुसार सूरत में इस बैंक के शहर और पूरे जिले में करीब नौ लाख खाता धारक है। इसमें ज्यादातर किसान हैं। बैंक के पास पाँच हजार करोड़ रुपए से ज्यादा फिक्स्ड डिपॉजिट है। तो MNS news live की खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से M N S Hindi app download करें और हमारे channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।